नेक्स्ट वीडियो हम लोग देखेंगे इसमें। लास्ट वीडियो में देखा था आ, स्लो वेव्स कैसे प्रोड्यूस होती हैं, उनका रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल क्या होता है, वो सब मैंने आपको बताया था, कौन कौन से क्वेश्चंस आपके वहाँ से बन जाते हैं। अब नेक्स्ट है स्पाइक वेव या स्पाइक पोटेंशियल बोलते हैं या स्पाइक वेव बोलते हैं, ठीक है। आपको बताया था मैंने स्पाइक वेव को हम क्या बोलते हैं, ट्रू एक्शन पोटेंशियल बोलते हैं। एग्जाम में क्वेश्चन आता है जीआईटी का ट्रू एक्शन पोटेंशियल वेव कौन सी है, स्पाइक वेव है। स्पाइक वेव बोलते हैं तो हम जिसे बोलेंगे ट्रू एक्शन पोटेंशियल, ठीक है। अकर्स ऑटोमेटिकली, ठीक है, कैसे होता है ऑटोमेटिकली आपको ये मिलता है व्हेन, कब क्या होता है, जो आपका R M P resting membrane potential जो होता है वो कितना हो जाए, माइनस फोर्टी, माइनस फोर्टी हो जाए, मैंने आपको बताया था माइनस फोर्टी हो जाए, फोर्टी वन, फोर्टी, आपका माइनस फोर्टी का माइनस थर्टी हो जाए, मतलब जितना उसमें प्लस होने लगे, पॉजिटिव हम बोलेंगे। पॉजिटिव मतलब जब पॉजिटिव वर्ड बोलते हैं तो minus forty, minus thirty nine, minus thirty eight, thirty five, minus thirty, ये पॉजिटिव मतलब माइनस तब जाएंगे, थर्टी फाइव जाएंगे, थर्टी जाएंगे, ट्वेंटी जाएंगे, ट्वेंटी फाइव जाएंगे माइनस, ठीक है, और फाइनल फिर प्लस की ओर जा रहे हैं, ठीक है। तो मोर पॉजिटिव होगा यदि आपका रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल पॉजिटिव होता है, ठीक है। स्लो वेव का कितना था, माइनस फिफ्टी था और माइनस सिक्सटी के बीच में बताए थे। जब माइनस फिफ्टी पॉजिटिव होगा मतलब माइनस फोर्टी की ओर जाएगा, हम इसे बोलेंगे पॉजिटिव। मोर पॉजिटिव होगा मतलब माइनस फिफ्टी जो है वो माइनस फोर्टी की ओर जा रहा है, ठीक है, पॉजिटिव हो रहा है, ठीक है। तो जब भी minus forty milli volt resting membrane potential मिलेगा तब क्या प्रोड्यूस होगा, स्पाइक वेव प्रोड्यूस होगा, आपको याद होना चाहिए। तो spike wave true action potential है, ऑटोमेटिकली होती है। इसमें माइनस फोर्टी मिली वोल्ट जो होता है आरएमपी आपको मिलेगा, ठीक है, जैसी होगा। आगे हम बात करेंगे, ये बताया मैंने आपको, इफ मोर पॉजिटिव तो वही आपको बताया, like minus thirty nine, thirty eight, five, thirty, minus thirty जो है पॉजिटिव होगा। नॉर्मल रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल और स्मूथ मसल्स बिटवीन जो होता है ये आपको बता चुका हूँ मैंने कि स्लो वेव के लिए बताया था मैंने आपको। और माइनस फोर्टी पहुंचा और माइनस थर्टी नाइन हुआ तो वहाँ पर स्पाइक वेव प्रोड्यूस हो जाएगी, ठीक है, ये आपको याद होना चाहिए, ठीक है। आगे हम बात करते हैं एक्शन पोटेंशियल जो हो रहा है, ठीक है, उसमें हमने बात की थी एक्शन पोटेंशियल जो हो रहा है आपका, ठीक है, क्यों हो रहा है, ड्यू टू कुछ फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। तो आ, इसमें जो एक्शन पोटेंशियल हो रहा है, स्पाइक वेव प्रोड्यूस हो रहा है, एक्शन पोटेंशियल हो रहा है, ट्रू एक्शन पोटेंशियल हम बोल रहे हैं। यहाँ पर क्या हो रहा है, स्लो कैल्शियम चैनल ओपन होते हैं। अपन ने इससे पहले वीडियो में बात की थी कि स्लो वेव में सोडियम चैनल ओपन हो रहा था, लेकिन जो स्पाइक वेव होती है, जो एक्शन पोटेंशियल कराता है, जो वाकई मसल्स की एक्टिविटी करवाता है, उसमें कौन सा चैनल ओपन होता है? कैल्शियम चैनल, लेकिन वो भी calcium sodium channel, calcium sodium है। एग्जैक्टली जो कैल्शियम चैनल की बात करेंगे वो भी कौन सा वाला? स्लो कैल्शियम चैनल, ठीक है, स्पेसिफिक होता है, स्लो कैल्शियम चैनल होता है, या हम बोलेंगे कैल्शियम चैनल ओपन होते हैं, ठीक है। जब स्लो कैल्शियम चैनल ओपन होते हैं या कैल्शियम चैनल ओपन होंगे, जिस कारण से वहाँ पर आपका मसल्स की एक्टिविटी आपको होगी, ठीक है। तो एक बार फिर याद रखते हैं अपन लोग कि स्पाइक वेव है, ट्रू पोटेंशियल है, ट्रू एक्शन पोटेंशियल हो रहा है, ठीक है। क्यों हो रहा है? क्योंकि जो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल जो होता है वो माइनस फोर्टी पहुंच जाता है, और माइनस फोर्टी पहुंच जाता है उस दौरान में क्या हो रहा है, आपके कैल्शियम चैनल्स ओपन होते हैं, कैल्शियम सोडियम चैनल ओपन होते हैं, जो एक्शन पोटेंशियल को करवाते हैं, जो मसल्स की एक्टिविटी को करवाते हैं, ठीक है। आपको अगला, अगली बात याद रखना है कि जो आपका एक्शन पोटेंशियल हो रहा है, ठीक है, एक्शन पोटेंशियल हो रहा है, ये जो दिख रही है आपको, ये आपकी है, ये जो दिख रही है आपको माइनस फोर्टी है, माइनस फोर्टी के ऊपर ये दिख रहा है आपको, ये स्पाइक वेव है, स्पाइक टाइप के दिख रहे हैं, स्पाइक वेव कहलाती हैं। और जो नीचे होगा वो आपका क्या होगा, यहाँ पर नीचे जाएंगे तो आपका क्या होगा, स्लो वेव होगी। यहाँ ऊपर जाएंगे तो ये आपका क्या है, ऊपर की जो दिख रहा है ये आपका स्पाइक वेव होती है, ठीक है, ये एक्शन पोटेंशियल है। इस स्पाइक वेव को कराने के लिए या इस एक्शन पोटेंशियल को कराने के लिए माइनस फोर्टी आर एम पी लाने के लिए या कैल्शियम सोडियम चैनल ओपन करने के लिए कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं। पहला क्या है, मोर पॉजिटिव होगा, ठीक है, मोर पॉजिटिव होगा मतलब माइनस फोर्टी पहुंचेगा तब आपका स्पाइक वेव प्रोड्यूस होती हैं, ठीक है। डीपोलराइजेशन होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखना है, स्पाइक वेव प्रोड्यूस होती हैं, एक्शन पोटेंशियल होता है, स्मूथ मसल्स में, जीआईटी स्मूथ मसल्स में एक्शन पोटेंशियल हो रहा है या माइनस फोर्टी जो है आपका आरएमपी हो रहा है। क्यों हो रहा है? डीपोलराइजेशन, ये आपको याद रखना एग्जाम में आता है, रिपोलराइजेशन होता है या डीपोलराइजेशन। तो जब भी स्पाइक वेव प्रोड्यूस होगी तो वहाँ पर क्या होगा, डीपोलराइजेशन की प्रोसेस या डीपोलराइजेशन होता है, जिस कारण से पॉजिटिव वेव आती हैं, पॉजिटिव होता है, माइनस फोर्टी होता है, ठीक है। आगे बात करेंगे मोर कॉन्ट्रैक्शन, मोर कॉन्ट्रैक्शन होता है, वो भी रिस्पॉन्सिबल होगा किस चीज़ के लिए, स्पाइक वेव के लिए। मोर एक्साइटेबल होगा, ठीक है, जब आपकी स्पाइक वेव होंगे तो क्या होगा, मोर कॉन्ट्रैक्शन होगा, मोर एक्साइटेबिलिटी होगा, डीपोलराइजेशन होगा, मोर पॉजिटिव होगा। More positive, depolarization, more contraction, more excitability होता है। जिस और ये सब जो है, ये सब जो है ये रिस्पॉन्सिबल किस चीज़ के लिए हैं, ये फैक्टर रिस्पॉन्सिबल किस चीज़ के लिए हैं, ये सब रिस्पॉन्सिबल होते हैं स्पाइक वेव के लिए। लेकिन ये जो सब हो रहा है, पॉजिटिव, डीपोलराइजेशन, कॉन्ट्रैक्शन, एक्साइटेबिलिटी जो हो रहा है, कब होता है ये? स्ट्रेचिंग ऑफ मसल्स। जब आपकी जीआईटी मसल्स में क्या होता है, स्ट्रेचिंग होता है, तब आपका स्पाइक वेव प्रोड्यूस होती हैं। मतलब more positive, depolarization, contraction, more excitable, ठीक है, स्ट्रेचिंग होती है। यह हम बोलेंगे। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है यहाँ पर, stimulation of, stimulation of acetylcholine. Acetylcholine जो है उसका या वो इसका जो सिक्रीशन या वो ज़्यादा मात्रा में निकलेगा। कौन? एसिटाइल कोलिन ज़्यादा मात्रा में निकलता है, तब आपका क्या होता है, स्पाइक वेव मिलती हैं, ठीक है। और ये क्यों निकलता है? क्योंकि पैरासिम्पैथेटिक जो पाथवे या नर्व एंडिंग है वो स्टिमुलेट होती हैं। जब आपकी जीआईटी की, जब जीआईटी की पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर्स जो होंगे वो स्टिमुलेट होंगे तो एसिटाइल कोलिन निकालेंगे, एसिटाइल कोलिन निकलेगा, जिससे वहाँ की जो जो आपकी स्लो वेव है वो कौन सी वेव में कन्वर्ट होगी, स्पाइक वेव में कन्वर्ट होगी। क्यों होगी? क्योंकि वहाँ पॉजिटिव होगा, डिपोलराइजेशन हो जाएगा और कॉन्ट्रैक्शन आपको मिलेगा, फिर एक्साइटेबल मिलेगा, ठीक है। एंड कुछ जीआई हार्मोन्स होते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो आपको क्या करते हैं, आ, स्पाइक वेव के रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। आगे बात करेंगे ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स होते हैं जो स्लो वेव के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मोर नेगेटिव होगा, मतलब माइनस फोर्टी से minus forty one, forty five, जैसे वो माइनस फोर्टी से फोर्टी वन होता है आरएमपी, यदि स्मूथ मसल्स का आरएमपी माइनस फोर्टी से माइनस फोर्टी वन हो जाए, फोर्टी टू हो जाए, तो वहाँ पर स्लो वेव आपको मिलेगा, तो मोर नेगेटिव हो जाएगा। रिपोलराइजेशन हमेशा याद रखना है, आपका जो रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल जो है मोर नेगेटिव हो रहा है, या जो स्लो वेव जो होती हैं उसमें आपकी हम बात करेंगे रिपोलराइजेशन हो रहा है, लेस कॉन्ट्रैक्शन लेस एक्साइटेबल मिलेगा हमको, ठीक है। जब आपका डिपोलराइजेशन होगा, जब आपका देखिए हमने देखा था कि जब आपका डीपोलराइजेशन हो रहा था तो मोर कॉन्ट्रैक्शन और मोर एक्साइटेबल हो रहा था, लेकिन यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, मोर आपको क्या मिल रहा है यहाँ पर देखिए, आपको यहाँ मिल रहा है क्या, आपको मिल रहा है यहाँ पर मोर रिपोलराइजेशन मिल रहा है, तो less recontraction and less excitable हो रहा है, मतलब नेगेटिव होगा तो रिपोलराइजेशन होगा, लेस कॉन्ट्रैक्शन होगा, लेस एक्साइटेबल होगा आपका, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, आपको याद रखनी चाहिए। और ये जो आपका मोर नेगेटिव रिपोलराइजेशन होगा, लेस कॉन्ट्रैक्शन, इसके लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? Norepinephrine, epinephrine and sympathetic nerve fibres. कैसे होता है? नॉर इपिनेफ्रिन, इपिनेफ्रिन एंड आपका stimulation of sympathetic nerve fibres, ठीक है। वहाँ पर कौन था? आपके पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर्स थे। यहाँ पर कौन है? सिंपैथेटिक नर्व फाइबर्स हैं, इपिनेफ्रिन है, नॉर इपिनेफ्रिन है, जो रिस्पॉन्सिबल होता है स्लो वेव को मेंटेन करने के लिए। ये आपके कुछ फैक्टर्स हैं जो दिमाग में आपको याद होने चाहिए, ठीक है। तो इस प्रकार से फिर से एक बार रिवाइज करते हैं अपन लोग। जो स्पाइक वेव है, एक्शन मेम्ब्रेन पोटेंशियल है, स्लो कैल्शियम चैनल्स ओपन होते हैं, सोडियम चैनल ओपन होते हैं, ठीक है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो स्पाइक वेव के लिए कौन क्या होता है, मोर फैक्टर्स कौन कौन से होते हैं, मोर पॉजिटिव हो जाए वो, वहाँ पर डीपोलराइजेशन हो जाएगा, जिससे मोर कॉन्ट्रैक्शन मोर एक्साइटेबल होगा। इन सब के लिए जो मोर पॉजिटिव हो वो डीपोलराइजेशन के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, स्ट्रेचिंग ऑफ मसल्स जो होती है आपकी स्मूथ मसल्स के स्ट्रेच होगी, ठीक है। जैसे आप खाना खाएँगे तो वो स्ट्रेच होगी, तो वहाँ पर एक्शन, एक्शन पोटेंशियल जनरेट हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर एक्टिवेट हो जाएँगे तो एसिटाइलकोलिन रिलीज होगा एंड जीआई हार्मोन्स होते हैं। लेकिन यदि हम बात करेंगे आ, स्लो वेव की बात करेंगे तो उसमें क्या होगा, वो मोर नेगेटिव होगा, minus forty one, forty five, fifty more negative होगा, रिपोलराइजेशन होगा, लेस कॉन्ट्रैक्शन होगा, लेस एक्साइटेबल होगा। इसके लिए करने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, सिंपैथेटिक नर्व फाइबर्स होते हैं, इपिनेफ्रिन होता है एंड नॉर इपिनेफ्रिन होता है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। आगे बात करते हैं हम लोग, आगे देखते हैं नॉर्मली क्या होता है, आपका रिपोलराइजेशन होता है। नॉर्मली क्या होगा, रिपोलराइजेशन होगा, फिर डिपोलराइजेशन होगा। रिपोलराइजेशन मतलब होगा स्पाइक आपका जो है, रिपोलराइजेशन मतलब क्या होगा, स्लो वेव। रिपोलराइजेशन देख रहे हैं हमने, स्लो वेव होगी, फिर काय में कन्वर्ट होगा, स्पाइक वेव में, मतलब डिपोलराइजेशन हो रहा है। स्लो वेव मतलब रिपोलराइजेशन है, स्पाइक वेव मतलब डिपोलराइजेशन हो रहा है, फिर रिपोलराइजेशन हो रहा है। इस प्रकार से ये प्रोसेस चलता रहता है, ठीक है। But if no repolarization means decrease contraction of smooth muscles and continuously, हमने नॉर्मली क्या होता है, हमारी स्मूथ मसल जो जीआईटी में क्या होता है, हाँ, slow wave spike wave, slow wave spike wave, slow wave spike, slow wave हो रहा है इसका मतलब क्या हो रहा है, रिपोलराइजेशन हो रहा है। स्पाइक वेव बन रही है मतलब डीपोलराइजेशन। इसी कारण से तो क्या होता है, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट चलता रहता है, इस प्रकार से होगा। तो जब भी आप कुछ नहीं खा रहे हैं, आपकी जीआईटी शांत बैठ, मतलब आप कुछ नहीं खा रहे हैं, जीआईटी में रिपोलराइजेशन हो रहा है, स्लो वेव हो रही है। लेकिन जैसे आप कुछ खाते हैं तो उसमें डीपोलराइजेशन होता है, स्पाइक वेव प्रोड्यूस होती है, जिस कारण से खाना आगे की ओर मूव होता है। और आपको बताया था मैंने स्पाइक वेव और डीपोलराइजेशन के लिए क्या होता है, आपकी जीआईटी में क्या होता है, स्ट्रेचिंग होती है। जैसे आप खाना खाएंगे तो थोड़ी आपकी जो जीआईटी का जो ट्यूब होगी वो स्ट्रेच और फूड डायलेट होगी, डायलेट होगी तो मसल्स स्ट्रेच होगी, मसल स्ट्रेच होगी तो वहाँ पर क्या होगा, आपका डीपोलराइजेशन हो जाएगा, कैल्शियम चैनल ओपन हो जाएंगे और वहाँ पर फाइनली आपको क्या मिलेगा, स्पाइक वेव मिलेगा और जो मसल्स में कॉन्ट्रेक्शन कराएगा एंड पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। ठीक है, ये आपको नॉर्मली याद रखना है। आगे याद रखते हैं, यदि आप मान लें कि रिपोलराइजेशन होता ही नहीं है, मतलब स्लो वेव बन ही नहीं रही हैं, मतलब स्लो वेव नहीं हो रहा है, रिपोलराइजेशन नहीं हो रहा है, मतलब जो स्मूथ मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन कम नहीं हो रहा है, ठीक है, लगातार वहाँ पर डीपोलराइजेशन हो रहा है, लगातार वहाँ स्पाइक वेव बन रही हैं, इसका मतलब लगातार वहाँ पर क्या हो रहा है, कॉन्ट्रैक्शन आपको मिल रहा है। लगातार स्पाइक वेव बन रही हैं मतलब लगातार डीपोलराइजेशन हो रहा है, लगातार स्मूथ मसल्स जो है लगातार कॉन्ट्रैक्ट हो रही हैं, वो वहाँ पर वहाँ कॉन्ट्रैक्शन कम नहीं हो रहा है। इस प्रकार के कॉन्ट्रैक्शन को हम क्या बोलते हैं, टोनिक कॉन्ट्रैक्शन बोलते हैं। यदि हमारी जीआईटी में टोनिक कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, इसका मतलब है लगातार इसको स्मूथ मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, मतलब लगातार वहाँ पर क्या हो रहा है, डीपोलराइजेशन हो रहा है, लगातार मतलब वहाँ पर क्या हो रहा है, स्पाइक वेव प्रोड्यूस हो रही हैं। ठीक है, तो यदि स्मूथ मसल्स में लगातार स्पाइक वेव प्रोड्यूस होंगी, लगातार डीपोलराइजेशन होगा, लगातार कॉन्ट्रैक्शन होगा, मीन्स उसको हम क्या बोलेंगे, टोनिक कॉन्ट्रैक्शन बोलेंगे। यदि आपके इसमें आ, स्लो वेव और स्पाइक वेव प्रोड्यूस होगी तो इस प्रकार से आपको प्रेजेंटेशन मिलेगा। ठीक है, ये आपका स्लो वेव है, ये आपका ऊपर आ गया तो स्पाइक वेव है, ठीक है, फिर स्लो वेव है, फिर स्पाइक वेव है, लेकिन लगातार आपका ये देखिए कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, लगातार मतलब डिपोलराइजेशन हो रहा है, लगातार स्पाइक वेव बन, बन रही हैं, तो आप इसे बोलेंगे टोनिक कॉन्ट्रैक्शन बोलेंगे। और ये टोनिक कॉन्ट्रैक्शन है ये आपको कब मिलता है, जब एक्सेसिव आपकी क्या बोलती हैं स्पाइक, स्पाइक वेव या स्पाइक पोटेंशियल, स्पाइक वेव लगातार बनती रहेंगी, ये एक्सेसिव मात्रा में बनेंगी, तब टोनिक कॉन्ट्रैक्शन मिलेगा। ठीक है, या हम बात करेंगे लगातार एसिटाइल कोलिन आपका प्रोड्यूस होता रहेगा, मतलब लगातार पैरासिम्पैथेटिक पाथवे क्या होगा या नर्व एंडिंग क्या होंगी, स्टिमुलेट होती रहेंगी, तब आपका बनेगा। या कंटिन्यूसली क्या होगा, कैल्शियम चैनल्स आपके ओपन रहेंगे।
तो हमारे जीआईटी में टोनिक कॉन्ट्रैक्शन कब होगा? टोनिक कॉन्ट्रैक्शन लगातार, मतलब इसका मतलब लगातार स्मूथ मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, लगातार डीपोलराइजेशन हो रहा है, लगातार स्पाइक वेव बन रही हैं, इन सब का क्या हो रहा है? एक्सेसिव स्पाइक वेव बनेगी तो होगा, लगातार पैरासिम्पैथेटिक नर्व फाइबर एक्टिवेट होंगे तो ये टोनिक कॉन्ट्रैक्शन होगा, एसिटाइलकोलिन रिलीज लगातार होगा तो टोनिक कॉन्ट्रैक्शन होगा, एंड लास्ट में लगातार कैल्शियम आएगा तो टोनिक कॉन्ट्रैक्शन आपको मिलेगा। ठीक है, तो हमने टोनिक कॉन्ट्रैक्शन को भी हमने देखा, ये आपको पता होना चाहिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके यहाँ से बनते हैं जो मैंने आपको बताने की कोशिश की है, उसको आप समझें और इसके प्रॉपरली नोट्स आप बनाएँ जो आपके एग्जाम में आपको हेल्प करेंगे। ठीक है।